हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv coaching classes पर स्वागत है। class-12 Physics एनसीईआरटी में चैप्टर वन वैद्युत आवेश और क्षेत्र स्टार्ट कर चुका हूं, जिसका पहला पार्ट ऑलरेडी वीडियो अपलोड है और यह भी वीडियो स्टूडेंट आपको सुबह मॉर्निंग पे आठ बजे मिलता है। तो जब भी स्टूडेंट आपके पास यदि नोटिफिकेशन आया है तो आप लोग है ना वीडियो में जाकर के स्टूडेंट चैनल पे देख सकते हैं या कि प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। और आज का टॉपिक है, पार्ट वन में भी मैंने पूरा बेसिक चीज़ समझाया था और ये पार्ट टू है स्टूडेंट, जिसमें भी पूरा बेसिक चीज़ ही समझाना है। सबसे पहले आज का टॉपिक है आवेश उत्पत्ति का इलेक्ट्रॉनिकी सिद्धांत। मतलब स्टूडेंट किस प्रकार से आवेश की उत्पत्ति होती है इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के आधार पर समझेंगे। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट ये समझना है कि आपके पास कोई पदार्थ है, क्योंकि पदार्थ से ही इस, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और आवेश में से जो प्रोटॉन न्यूट्रॉन ये सारी चीजें कहाँ से निकलती हैं, तो पदार्थ से निकलती हैं। तो पदार्थ है स्टूडेंट आपके पास, एक पदार्थ है आपके पास, बेसिक चीज समझेंगे। ये आपके पास मान लीजिए पदार्थ है, ये पदार्थ किससे मिलकर बना हुआ है, ये पदार्थ किससे मिलकर बना हुआ है स्टूडेंट, तो पदार्थ हमेशा किससे, अणुओं से मिलकर बना होता है। किससे मिलकर बना होता है, अणुओं से। या तो अणु हो सकता है, या तो परमाणु हो सकता है, या तो आयन हो सकता है, इससे मिलकर बना हुआ है। ठीक है, या तो अणु हो सकता है, परमाणु हो सकता है, या तो अणु हो सकता है। ठीक है, अब यदि अणु है, यदि अणु है स्टूडेंट, तो अणु तो हमेशा ऑलरेडी आपका परमाणुओं का संयोग से बना हुआ एक है ना माध्यम है, तो अणु है, इसमें क्या है, परमाणु है। अब परमाणु में क्या क्या चीज होता है आप बताएंगे। तो परमाणु में मुख्य रूप से स्टूडेंट इसका संपूर्ण द्रव्यमान, इसका संपूर्ण द्रव्यमान कहाँ होता है आप बताएंगे। तो द्रव्यमान यदि पदार्थ परमाणु का संपूर्ण द्रव्यमान देखा जाए स्टूडेंट तो कहाँ होता है, केंद्र पर होता है, केंद्र पर होता है संपूर्ण द्रव्यमान। चीजें समझने की कोशिश करेंगे। मान के चलते हैं आपके पास अणु है, अणु किससे मिलकर बना हुआ है प्यारे भाइयों, परमाणु से मिलकर बना हुआ है। परमाणु का समस्त द्रव्यमान कहाँ पे रहता है, केंद्र पर। और केंद्र में क्या क्या चीज होता है, तो एक तो होता है प्रोटॉन और एक होता है न्यूट्रॉन, दो चीज होते हैं। ठीक है, केंद्र पर क्या क्या होता है स्टूडेंट, एक तो प्रोटॉन और दूसरा न्यूट्रॉन। इतना क्लियर हो गया कि हमारे पास यदि अणु है तो किससे मिलकर बना हुआ है, परमाणु से मिलकर बना हुआ है। परमाणु में स्टूडेंट क्या क्या होता है, द्रव्यमान केंद्र पर होता है, तो केंद्र पर होता है क्या, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। यानी यदि मैं बात करूं आपके पास एक छोटा सा परमाणु है तो इसके केंद्र पर क्या क्या है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये दो चीज है, केंद्र पर है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इतना क्लियर हो गया। अब स्टूडेंट यदि बात करें इसमें इलेक्ट्रॉन की, तो इलेक्ट्रॉन ये परमाणु के बाह्यतम कोश में, यानी ये इलेक्ट्रॉन जो होता है इसका चक्कर लगाता है, यानी केंद्र पर होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और इसके नाभिक के चारों ओर जो कक्षा होता है वहां पर स्थिर कक्षकों पे इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं।
ठीक है। और स्टूडेंट यदि बात करें कि कोई भी परमाणु है, इसमें प्रोटॉन की संख्या, क्या प्रोटॉन की संख्या, प्रोटॉन की संख्या हमेशा इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होती है, इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होती है। जितना परमाणु में प्रोटॉन होगा उतना ही न्यूट्रॉन होगा। यानी परमाणु दो विपरीत प्रकार के आवेशित कणों से मिलकर बना होता है। यानी इस पर स्टूडेंट धनात्मक भी चीज होता है, ऋणात्मक होता है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन आपको पता होगा ऋणावेशित होता है और प्रोटॉन क्या होता है, धनावेशित होता है। और यदि न्यूट्रॉन की बात करें तो न्यूट्रॉन पर क्या होता है स्टूडेंट, कोई आवेश नहीं होता, मतलब उदासीन होता है। न्यूट्रॉन क्या होता है, उदासीन होता है। कुछ चीजें समझ रहे हैं कि प्रत्येक पदार्थ अणुओं से मिलकर बना होता है, ये पता है। अणु एक या एक से अधिक परमाणुओं से मिलकर बना होता है। प्रत्येक परमाणु का समस्त भार जो द्रव्यमान है वो कहाँ पे होता है, केंद्र पर होता है। केंद्र पर क्या होता है स्टूडेंट, आपके पास प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। चूंकि प्रोटॉन धनावेश होता है और न्यूट्रॉन क्या होता है, आवेश रहित होता है, उदासीन होता है। और इसी नाभिक के चारों ओर, ये आपका नाभिक है जहां पर प्रोटॉन न्यूट्रॉन है, इस नाभिक के चारों ओर जो कक्षा पाए जाते हैं, ऊर्जा स्तर पाए जाते हैं, है ना, वहां पे इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित होता है और वो चक्कर लगाता रहता है, जिसकी संख्या प्रोटॉन की संख्या के बराबर होती है। इससे अर्थ ये निकला स्टूडेंट कि जितना धनावेश होता है उतना ही ऋणावेश होता है। अतः परमाणु दो विपरीत प्रकार के आवेशित कण के विद्यमान होने के बावजूद विद्युत रूपेण उदासीन होता है। मतलब दोनों विपरीत आवेश परमाणु में है, लेकिन वो पूर्ण रूप से उदासीन है, क्योंकि जितना उस पे धन है और जित-, उतना ही उस पे ऋण है। अब ये प्लस माइनस उत्पन्न कैसे? अभी तो परमाणु उदासीन है। परमाणु क्या है? उदासीन है। कोई भी परमाणु है उदासीन स्टेट पे होता है, क्योंकि जितने उसमें निगेटिव चार्ज है, जितने उसमें प्रोटॉन है, उतना ही उसमें इलेक्ट्रॉन है। यहां पे इलेक्ट्रॉनिकी सिद्धांत से अभी देखिए पूरा आपको यहां पे समझाऊंगा कि आवेश कैसे उत्पन्न होता है, विद्युन्मय कैसे होता है। पदार्थ विद्युन्मय क्या है? पदार्थ है जो आवेशित होता है, वो पदार्थ विद्युत कैसे उत्पन्न कर देता है। अब विद्युत कब उत्पन्न होगा? जब प्लस और माइनस, और वो एक प्रकार की ऊर्जा है जो कि आवेश एक दूसरे को आकर्षित करने की क्षमता उत्पन्न कर देते हैं। चीजें समझेंगे कि कैसे आवेशित होता है। कोई भी परमाणु होगा, कोई भी परमाणु होगा स्टूडेंट, वो हमेशा उदासीन अवस्था में होता है पहले। लेकिन हम यदि बात करें कि जैसे आपके पास दो परमाणु हैं, कितने परमाणु हैं? दो परमाणु हैं। एक ये परमाणु हो गया और ये दूसरा परमाणु है। अभी दोनों के दोनों उदासीन है, दोनों के दोनों उदासीन, ना तो इसमें प्लस और ना तो माइनस, कुछ नहीं है, है ना, कुछ भी नहीं है स्टूडेंट, ना तो प्लस ना तो माइनस। लेकिन अभी बात करें हम कि यदि ये इलेक्ट्रॉन इसको दे दे, इलेक्ट्रॉन क्या कर दे, डोनेट कर दे, तब ये ले लेगा तो इस पर निगेटिव चार्ज और ये दे देगा तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है।
समझ रहे हैं बात को? ये इलेक्ट्रा-, इलेक्ट्रॉनिकी सिद्धांत ही पढ़ रहे हैं हम पूरा विधिवत। आपको पहले समझना है कि ये है क्या चीज। आप लिख सकते हैं बुक से, बिल्कुल आप लिख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिकी सिद्धांत, आवेश उत्पत्ति का इलेक्ट्रॉनिकी सिद्धांत नेट पे सर्च कर सकते हो। तो होता क्या है स्टूडेंट कि जब हमारे पास ये परमाणु है, मतलब एक छड़ है, ये छड़ है, मान लीजिए ये कांच का छड़ है और ये रेशम का कपड़ा है, है ना, ये कांच का छड़ है, रेशम का कपड़ा है। अभी दोनों के दोनों उदासीन है। क्या है स्टूडेंट? उदासीन। उदासीन मतलब किसी में प्लस ना तो माइनस है, लेकिन अभी इनके बीच घर्षण करा दें, क्या करा दें? घर्षण करा दें, तो जो कांच का छड़ है वो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, दे देगा किसको? रेशम के कपड़े को। तो इस पर निगेटिव चार्ज और इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। क्यों? क्योंकि घर्षण हुआ और घर्षण के कारण इलेक्ट्रॉन कहां से कहां चला गया, तो जो आपका कांच का छड़ है वो कहां पर दे दिया? रेशम के कपड़े पर। और जब इलेक्ट्रॉन दे दिया तो इलेक्ट्रॉन की जिस पे कमी आएगी उस पे धनावेश आता है, क्योंकि उन्होंने दिया, और स्टूडेंट जिस पर अधिकता हुई उस पर ऋणावेश आता है। ठीक है, चीजें क्लियर हो गया। अब इतना समझिए। अब कुछ चीजें परिभाषाएं स्टूडेंट जो कि लिखते चलना है। जैसे आपके पास एक परमाणु था, ठीक है, आपके पास ये परमाणु था और इसके परमाणु के चारों ओर कक्षा होता है जहां इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। तो जो इलेक्ट्रॉन नाभिक के, जैसे एक कक्षा है, फिर आपके पास दूसरा कक्षा है, फिर तीसरा कक्षा है, परमाणु के कई कक्षा होते हैं भाई, जितना बड़ा परमाणु उसकी कक्षाएं उतनी बड़ी होती है, है ना, जित-, उत-, उसकी कक्षा की संख्या उतनी अधिक होती है। तो जो स्टूडेंट, जो इलेक्ट्रॉन नाभिक के निकट कक्षा में परिभ्रमण करते हैं, जैसे ये पहला कक्षा हो गया, यहां पे जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उसे हम बद्ध इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो आपको लिख लेना है, तो बद्ध इलेक्ट्रॉन की परिभाषा लिख लेनी है कि जो इलेक्ट्रॉन नाभिक के निकटतम कक्षाओं में परिभ्रमण करते रहते हैं या करते हैं उन्हें हम बद्ध इलेक्ट्रॉन कहते हैं। ठीक है, मतलब परमाणु का बद्ध इलेक्ट्रॉन क्या कहलाता है स्टूडेंट, तो यहाँ पे आप परिभाषा लिख लेंगे कि जो भी इलेक्ट्रॉन नाभिक के निकट कक्षाओं में परिभ्रमण करते रहते हैं उन्हें हम बद्ध इलेक्ट्रॉन कहते हैं। ठीक है, इतना क्लियर हो गया स्टूडेंट। आपको पता होगा इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, नाभिक के साथ दृढ़ता से आकर्षित रहते हैं, नहीं तो इलेक्ट्रॉन कूदकर कहीं भी चला जाए, ऐसा नहीं होता। ठीक है, और लेकिन ये भी होता है कि थोड़ा सा जैसे आकार बढ़ता जाता है, कक्षा की दूरी बढ़ती जाती है, तो उसमें इलेक्ट्रॉन की क्या होती है स्टूडेंट, आकर्षण बल थोड़ा सा कम होते जाता है। जैसे कि मान के चलते हैं आपके पास ये परमाणु का आकार दिख रहा है, पहले कक्षा के लिए इलेक्ट्रॉन का नाभिक से आकर्षण ज़्यादा होगा, थोड़ा सा फिर जितना दूर जाते जाएंगे नाभिक का आकर्षण थोड़ा सा कम हो जाएगा, और थोड़ा सा दूर जाएंगे तो और नाभिक का आकर्षण कम होता जाएगा। मतलब आकर्षण बल उतना ही कम होता जाता है जितना कि आकार बड़ा होते जाता है। जिसकी कक्षा जितनी अधिक होंगी उसमें इलेक्ट्रॉन उतने ही कम आकर्षित होंगे। मतलब पास वाला इलेक्ट्रॉन पास वाले कक्षा के साथ ज़्यादा किस मतलब नाभिक के साथ ज़्यादा आकर्षित बल से है ना जुड़े हुए होते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं स्टूडेंट, बद्ध इलेक्ट्रॉन। लेकिन वहीं पे हम मुक्त इलेक्ट्रॉन की बात करें, मुक्त इलेक्ट्रॉन कहाँ से होते हैं स्टूडेंट? तो मुक्त इलेक्ट्रॉन हमेशा बाहर से निकलता है। क्यों? क्योंकि बाहर जैसे यहाँ से यहाँ तक की एनर्जी लेवल इसके अपेक्षा कम हो जाती है, तो नाभिक का आकर्षण बल यहाँ कम हो जाता है, तो यहाँ से ही इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और दूसरे को देने की कोशिश करते हैं। तो जैसे जैसे हमने कहा कि आकार बड़ा होता जाता है, जैसे कक्षा की दूरी बढ़ती जाती है नाभिक से, उतना ही उसका आकर्षण बल कम होता जाता है और बाहर वाले कक्षा से आसानी से सूक्ष्म मात्रा में इलेक्ट्रॉन नाभिक से मुक्त होकर पृष्ठ के बाहर की ओर गति करने लगते हैं और आसानी से वो मुक्त हो जाते हैं, जिसे हम मुक्त इलेक्ट्रॉन कहते हैं। ठीक है ना। इसीलिए स्टूडेंट जब घर्षण होता है मान लीजिए दो पदार्थों के बीच, तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से मुक्त हो जाता है? बाहरी कक्षा से आसानी से मुक्त हो जाता है, क्योंकि नाभिक का आकर्षण बल क्या होगा? कम होगा। तो इस प्रकार से आप लोग मुक्त इलेक्ट्रॉन की भी परिभाषा दे सकते हैं। ठीक है, कि मुक्त इलेक्ट्रॉन क्या है स्टूडेंट? बाह्यतम कक्षा में उपस्थित ऐसे इलेक्ट्रॉन जो कि पृष्ठ की ओर गति करने लगते हैं, कम ऊर्जा पाकर के पृष्ठ की ओर गति करने लगते हैं, उसे हम क्या कहते हैं स्टूडेंट? मुक्त इलेक्ट्रॉन। और वही मुक्त इलेक्ट्रॉन मुक्त होते हैं। जैसे जब दो पदार्थों को आपस में रगड़ा जाता है तो एक पदार्थ में से इलेक्ट्रॉन दूसरे पदार्थ में क्या होते हैं? स्थानांतरित होते हैं। वो कौन से इलेक्ट्रॉन मुक्त हो रहे हैं? तो मुक्त इलेक्ट्रॉन ही हो रहे हैं, नाम ही है मुक्त इलेक्ट्रॉन। तो एक जैसे कांच का छड़ मैंने बताया, रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है स्टूडेंट, तो कांच के इलेक्ट्रॉन निकलकर रेशम में चल जाते हैं। तो कांच पर क्या हो जाता है? धनावेश आ जाता है, और रेशम पर क्या हो जाता है? ऋण आवेश आ जाता है। ठीक है, इतना क्लियर। यानी रगड़ने की क्रिया से जितना धनावेश उत्पन्न होता है दूसरे पदार्थ पर ठीक उतना ही ऋणावेश उत्पन्न होता है। ये फैक्ट भी आप तैयार रखें। जैसे हमने आपको बताया था कि आपके पास ये कांच है, ये रेशम है, तो हमने रेशम और कांच को रगड़ा, तो जितना इलेक्ट्रॉन देगा उतना तो दूसरा पदार्थ इलेक्ट्रॉन लेगा, तो जितना देगा उतना धनावेश और जो उतना लेगा उतना ऋण आवेश। मतलब यदि दो पदार्थों को रगड़ें तो जितना धनावेश उत्पन्न होगा उतना ही ऋण आवेश उत्पन्न होता है। ये संपूर्ण जानकारी आपको इसलिए बता रहे स्टूडेंट क्योंकि ये प्लस और माइनस होता कैसे है, ये कैसे माना गया, इलेक्ट्रॉनिकी सिद्धांत क्या, इलेक्ट्रॉनिक का क्या सिद्धांत है, इलेक्ट्रॉन के आधार पर इसको कैसे समझ रहे हैं, तो यही चीज स्टूडेंट आपको अच्छे से समझना है। अब घर्षण के कारण स्टूडेंट कुछ क्या होते हैं, आवेशित हो जाते हैं। जैसे मान के चलते हैं आप कभी ठंडी के दिनों में स्वेटर मतलब शरीर से जब उतारते समय देखे होंगे स्टूडेंट चट-चट की आवाज़ सुनाई देती है और वहां से चिंगारी भी निकलता है। ठीक है, क्या होता है स्टूडेंट कि जब घर्षण होता है उसमें तो आवेशित हो जाता है और वो क्या करता है, शरीर के रोम को आकर्षित करता है, इस कारण से वो चटचट सुनाई देता है। प्लास्टिक की कुर्सियों को यदि हम कपड़े से झाड़ें मतलब ऐसे कपड़े से थोड़ा सा धक्का दे स्टूडेंट तो वो आवेशित हो जाता है। ये प्रैक्टिकल रूप में आप कर सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार कभी-कभी कार के दरवाजे को खोलते समय हम हल्का सा झटका अनुभव करते हैं, ये आवेश के कारण ही होता है। वायुयान के भूमि पर उतरते समय टायर और रनवे के बीच घर्षण के कारण टायर आवेशित हो जाते हैं, इसलिए स्टूडेंट टायर को कुछ चालक बनाया जाता है जिससे कि आवेश टायर में न रहकर पृथ्वी पे चला जाए, नहीं तो क्या होगा, चिंगारी उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। तो जब घर्षण होता है स्टूडेंट तो वहां पर क्या उत्पन्न होता है, घर्षण के कारण आवेश उत्पन्न होता है। तो ये इलेक्ट्रॉनिकी सिद्धांत आपने समझ गया होगा, आशा और उम्मीद करता हूं कि ये चीजें आप समझ गए, क्योंकि स्टूडेंट छोटे-छोटे टॉपिक को लेकर चल रहा हूं इस वर्ष, कोई भी चीजें आपसे छूटने ना पाए physics में, ठीक है। स्टूडेंट आप आ, सभी लोगों का डिमांड है कि सर बोर्ड मार्कर का यूज कीजिए, तो थोड़ा सा स्टूडेंट मैं मोबाइल से वीडियो बनाता हूं, आप सबको पता होगा, अभी कैमरा की सुविधा नहीं है जिससे मैं बोर्ड में अच्छे से पढ़ा सकूं, इसलिए अभी जितना स्टूडेंट कोशिश करें समझने की, और आप लोगों को पता होगा कि पूरा विधिवत लिख के समझाता हूं। अभी तो ये आज का ये वीडियो थोड़ा सा बेसिक है तो इसमें उतना लिखने की आवश्यकता नहीं स्टूडेंट, तो आप लोग चाहें तो लिखते चलें, ठीक। अब चलिए कुछ और टॉपिक समझ, समझते हैं जिसको आपको लिखते चलना। अभी जो एग्जाम्पल बताया तो वो भी लिख सकते हैं आप कि जैसे काबी, जैसे कार के दरवाजे को खोलते हैं स्टूडेंट तो झटका सा महसूस होता है, वो आवेश के कारण होता है, है ना। इसी प्रकार वायुयान के भूमि पे उतरने से टायर और जब उसके रनवे में स्टूडेंट जमीन से घर्षण होता है तो आवेश उत्पन्न होता है। इसी कारण से टायर जो है क्या बनाए जाते हैं स्टूडेंट, थोड़ी से आवेशित पदार्थ के बनाए जाते हैं, जिससे क्या हो कि ऊर्जा कहाँ चला जाए, जो आवेश है पृथ्वी पर चला जाए और क्षति ना हो। ओके, चलिए अब कुछ पदार्थ ऐसे हैं स्टूडेंट जिनमें विद्युत धारा बहता है, उसे हम क्या कहते हैं, चालक कहते हैं। तो इसकी परिभाषा लिखनी है आपको कि वैद्युत आवेश के गति के आधार पर इसे तीन भागों में बांटा गया है। पदार्थ को तीन भागों में बांटा गया है आवेश की गति के आधार पर। पहला नंबर है चालक, जिसकी परिभाषा आपको लिखनी स्टूडेंट, यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूँ। चालक है क्या, चालक क्या है, ऐसे पदार्थ जिसमें वैद्युत आवेश को है ना आसानी से है ना बहने की मौका मिलती है, यानी ऐसे पदार्थ जिसमें वैद्युत आवेश आसानी से बह जाता है, यानी आसानी से धारा बह जाता है स्टूडेंट, उसे हम क्या कहते हैं, चालक। अब यहाँ पर आवेश कहेंगे, क्यों, क्योंकि आवेश प्रवाह की दर की तो धारा कहलाती है। धारा क्या है, I इक्वल आवेश प्रवाह की दर, आवेश प्रवाह की दर धारा है। तो ऐसे पदार्थ जो आसानी से विद्युत आवेश को बहने देती हैं वो क्या कहलाएंगे स्टूडेंट, चालक कहलाएगी, ठीक है। और यदि बात करें विद्युत रोधी, तो जो पदार्थ अपने से विद्युत आवेश को बहने नहीं देते, ऐसे पदार्थ जो अपने में से विद्युत आवेश को बहने नहीं देते प्यारे भाई, तो उसे कहते हैं विद्युत रोधी। और यदि अर्धचालक की बात करें तो अर्धचालक उस पदार्थ को कहते हैं जिसकी चालकता, जैसे मान लीजिए चालक है और दूसरा आपने क्या देखा, मान लीजिए हमने देखा विद्युत रोधी। क्या? विद्युत रोधी। तो दो चीज तो आपने सीखा कि जिसमें से आवेश आसानी से बहता है उसे हम चालक कहेंगे, लेकिन जिसमें आवेश नहीं बहता उसे हम क्या कहेंगे स्टूडेंट? विद्युत रोधी। बिल्कुल रूप से आवेश नहीं बह रहा, समय के साथ आवेश प्रवाह की दर ही धारा है, आवेश प्रवाह की दर ही धारा है। दर का मतलब हो गया समय के साथ। जहां भी दर शब्द आ जाए स्टूडेंट, मतलब समझ जाइए कि वहां समय के साथ ही परिवर्तन हो रहा है, मतलब आवेश में परिवर्तन। आवेश में परिवर्तन कैसे? हम एक पदार्थ से एक आवेश को, मतलब दूसरे पदार्थ में आवेश को ट्रांसमिशन कर दिए, मतलब वहां से, मतलब एक आवेश जो है एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में चला गया, तो परिवर्तन तो हो रहा है। तो समय के साथ आवेश में परिवर्तन ही धारा है। तो आवेश बहने लग जाता है जब समय के साथ, तो धारा कहते हैं, धारा बह रही है। समझ रहे हैं, इतना क्लियर हो गया। अब बात करते हैं अर्धचालक की। तो अर्धचालक, अर्धचालक मतलब जिसकी चालकता चालक और विद्युत रोधी के मध्य हो, मतलब जिसमें अल्प धारा, बहुत कम मात्रा में धारा प्रवाहित होता है स्टूडेंट, उसे कहते हैं अर्धचालक। अर्धचालक उन पदार्थों को कहते हैं जिनकी चालकता चालक और चालक और विद्युत रोधी के बीच हो, उसे हम क्या कहते हैं स्टूडेंट? अर्धचालक। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे चालक का आप लिखेंगे, जितने भी स्टूडेंट धातु हैं, धातु हैं, सोना, मतलब मान लीजिए, मान लीजिए आयरन और लोहा, निकिल, कॉपर, जिंक, ये सभी के सभी चालक हैं। विद्युत रोधी की बात करें, अपने आसपास देख रहे हैं लकड़ी, प्लास्टिक, नायलॉन, रबर, कांच, ये सब क्या है? विद्युत रोधी हैं। और यदि बात करें स्टूडेंट अर्धचालक की, तो अर्धचालक आपने देखा होगा स्टूडेंट सिलिकॉन, जर्मेनियम आदि से बनकर अर्धचालक बनता है। अब ट्वेल्थ क्लास में आप बड़े बखूबी के साथ सीखोगे एन प्रकार का अर्धचालक, पी प्रकार का अर्धचालक, एन टाइप और पी टाइप, इसको आप अच्छे से बारीकी से समझेंगे। तो मैं सब कुछ समझाऊंगा स्टूडेंट, इसलिए आप लोग आज इतना ही बेसिक चीज तैयार कीजिए। आगे मिलेंगे अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।